निरंतर न्यूस अप्डेट कोसम चानल नो सब्स्क्राइब छेंडी पकने उंडे बेल सिंबल नो क्लिक छेड़ं मच पोकंडी अप्डेट्स नी मिस अवकंडी मंच पे बैटे हमारे डेपटी सीम साथ जनाप मौमद महमुदली साथ होम मिनिस्टर साथ नायनी नर्सिमारेडी साथ वक्फ बोर्ड के चेर्मन और मल्सी साथ सलीम साथ मल्सी जनाप फारुक हुसेन साथ महभूब नगर के टी आरेस के खाइद और 11 दिसम्बर को फिर से बनने वाले मल्सी साथ हमारे स्रीनिवास गौड साथ और मंच पेटे तमाम बुजर्ग और मेरे भाई आप सबको मैं अपना सालाम पेश करता हूँ 12 तारिक के दिन जो मिलाद उननभी है उसका भी मैं अडवान्स में आपको मुबारक बात देता हूँ आज मैं यहां पे आप सबके सामने बस एक ही बात बोलने के लिए आया था क्योंकि मुझे मुझे मुंबाई भी जाना है सलीम भाई बोले कि किसी भी याल में आपको आना है सबसे एक बार मिल के मुखातिफ करके जाना है तो मैं बस दो-चार लबस आपके सामने रखके मैं आप सबसे इजाज़त चाहता हूँ क्योंकि मेरी फ्लाइड भी पकड़ना है, मुंबाई भी जाना है आज CM साब को, हमारे KCR साब को एक बहुत prestigious, एहम अवार्ड मिला, Economic Times की तरफ से Business Reformer of the Year एक अवार्ड मिला है, तो वो लेने मैं जा रहा हूँ उनके तरफ से पिछले चार सालों में आपने देखा है KCR साब ने पिछले चार सालों में ऐसा एक हुकूमत चलाया, जिसमें उन्होंने इनसानों के बीच में मजभ के नाम के मजभ के नाम से कोई फरक कभी आने नहीं दिया, फरक कभी किसी को महसूस नहीं करने दिया गरीब चाहे कोई क्वाम का हो, गरीब चाहे कोई मजभ का हो गरीब ही होता है तो इसलिए पिछले चार सालों में जितने भी प्रोग्राम उन्होंने कायम किये जितने भी प्रोग्राम उन्होंने चालू किये, शुरुआत किये सब में अगर आप देखेंगे चाहे ओ दशेरा के टाइम पे गरीब हिंदुओं को तवफा देने की बात हो एद के वक्त, रमजान के वक्त गरीब मुसल्मानों को तवफा देने की बात हो या क्रिस्मस के टाइम पे गरीब हिसाईयों को एक तवफा देने की बात हो उन्होंने गरीबों को गरीबों के नजरिया से देखे उन्होंने इनसानों को इनसान की तरह देखा उन्होंने और किसी को कभी जैसे इससे पहले कॉंग्रेस या टीडीपी थी पार्टी जो लोग हमेशा हमारे मुसल्मान भाईयों को एक वोट डालने वाली मेशीन की तरह देखते थे उस नजरिये से केस यार साब ने कभी हमारे मुसल्मान भाईयों को हमारे अखलियतों को ना पर कभी ने देखे इसलिए आज पूरे मुल्क में जहां आज एक इनसेक्यूरिटी हमारे भाईयों को महसूस होती है आज वो हाल चाल और वो हालत यहां पर हमारे ओमिनिस्टर साब है हमारे डप्टी चीफ मिनिस्टर साब है और केसियार साब की सरफरेस्टी में पिछले चार सालों में यहां किसी को चाहे हो मुसल्मान हो चाहे हिंदू हो चाहे हिसाई हो किसी को insecure feel होने की एक second के लिए भी एक second के लिए भी पिछले चार सालों में जरुरत नहीं पड़ी मैं हैधराबाद में मेरी पैदाईश करीम नगर की है मेरी परबरिश यहीं पे हुई हैदराबाद में स्कूल में पड़ा है यहाँ पे हैदराबाद में मैं कॉलेज भी गया मेरे को बहुत अच्छी तरह से याद है हैदराबाद में हर ऑगस्ट सिप्टेमबर में जब भी गनेश का तियो हार होता था या अनुमान जेहनती होती थी या चाहे बहुत और भी ऐसे मोके थे जब हमेशा मेरे पच्चपन में, मेरे स्कूल में कम से कम चार या पांस दिन चुटी मिलना ही मिलना था क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ, कोई ना कोई फसाद, कहीं न कहीं हैदराबाद शहर में या तो पुराने शहर में या नए शहर में, कहीं नहीं कहीं कुछ ना कुछ होता था और जरूर कर्फ्यू लगना ही लगना था पर पिछले चार सालों में भाईयों मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, केसियार साब ने ऐसा हुकूमत चलाया जहां पर उन्होंने पूरी तरह से कोशिश किया कि यहां की जो अमन है यहां की जो गंगा, जमना, तैजिब जिसके लिए हम जाने जाते हैं जिस खदर हमारे हिंदू और मुसल्मान भाई साथ मिलके रहते हैं तिलंगाना में स्टार्ट करने की बात हो या चाहे वो गरीब बच्चों को 20 लाग रुपय दे के उनको Overseas scholarship देने की बात हो चाहे वो दोसों से ज़दा residential school चालू करके बच्चों को और बच्चियों को तालीम के वास्ते एक एक बच्चे और बच्ची पे एक लाग बीस हजार रुपया खर्च करके एक private residential school में जिस तरह की आपको तालीम मिलती है उस तरह की उस standard की तालीम देने की बात हो इस सारे ही चीज़ों में केसियार साब ने कभी मजब का मजब का क्राइटिरिया नहीं लिया उन्होंने हमेशा गरीब को गरीब की तरह देखा इनसान को इनसान की तरह देखा मैं आप सबसे एक ही गुजारिश करता हूँ आप सबको मैं आप सबसे एक ही दर्खवास करता हूँ ऐसे चीफ मिनिस्टर ऐसे लीडर जो की बातों में सेक्यूलर नहीं है जो की अपने हरकतों से आज सेक्यूलर है पूरी तरह से पिछले चार सालों में जिन्होंने आज हमारे चाहे वो गरीब मुसल्मान हो गरीब हिंदू हो गरीब इसाई हो हर किसी का दिल जीतने की कोशिश ऐसे चीफ मिनिस्टर जिन्होंने काम करके पिछले चार सालों में आज हर गरीब के लिए एक भाई की तरह एक बंदू की तरह जिन्होंने काम किया इन सब इनका हिफाज़त करना इनको फिर से जिताना हम सबकी जिम्यदारी है हम सबका एक आप सबका दूजा से मैं उमीद करता हूँ आप सबकी दुए से वो फिर जीत के वापिस आएंगे और जितने भी प्रोग्रम अभी तक उन्होंने स्टार्ट किया और जितने उनके तरफ से और भी प्रोग्रम उनके मन में है कि और बहुत कुछ करना है हमारे घरीब बाईयों के लिए उनकी तो हमेशा इसे स्लोगे निकी रही है आप फारुक उसेन साथ तो उनको केसियार साथ को 40 साल से जानते है हो हमेशा से सिद्धी पेट के जब वहां के खायत थे और आज तिलंगाना के तिलंगाना हुकूमत के वजीरे आला है आज तक तब से लेके आज तक उनका एक ही नारा रहा है कभी मक्दुम मौयूदी ने कहा था हायात लेके चलो, खायनात लेके चलो, चलेते चलो सारे जमाने को साथ लेके चलो के सियार साफ हर किसी को साथ लेके चलने में यकीन रखते हैं और के सियार साफ हर किसी को साथ लेके चलने में उनका जो ट्रैक रेकॉर्ड है पिछले 40 साल का सियासत में वो खुद गवा है कि हर किसी को उस साथ लेके चलने में पूरी तरह से कामियाब हो गए और मैं उमीद कर देंगे और जो प्रोग्राम चालू किये गे इसको और भी जोरोशोर से आगे ले जाने का भी एक मोका आप देंगे ये मैं उमीद करते हुए आपसे रुखसत लेता हूँ जय तलंगाना